आप सभी को Holi की ढेर सारी शुभकामनाएँ। Holi में रंगों से खेलने के बाद Thandai पीने का अपना ही एक मज़ा है, इसीलिए आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Thandai की रेसिपी, जो कि हेल्दी तो होगी ही, स्वाद में लाजवाब होगी। तो आइए चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। अब हम सबसे पहले Thandai पाउडर बनाएंगे, जिसके लिए हमें चाहिए गुलाब की कुछ ताज़ी पंखुड़ियाँ और खसखस, सौंफ, काली मिर्च, इलायची, केसर के धागे और कुछ सूखे मेवे यानी कि dried fruits. अब हम एक बड़ा सा बोल ले लेंगे और इसमें लेंगे 200 ग्राम dried fruits और इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच सौंफ और 1 चम्मच हरी इलायची और इसमें मिलाएंगे खसखस, इसे भी हम 2 चम्मच लेंगे। 1 चम्मच लेंगे काली मिर्च और केसर के कुछ धागे और इसमें मिलाएंगे गुलाब की कुछ ताज़ी पंखुड़ियाँ, जिससे कि Thandai वास्तव में ठंडी हो जाती है। तो इन सभी को हम एक मिक्सर जार में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे, यानी Thandai का पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर हमने रेडी कर लिया है। इस पाउडर को आप फ्रिज में रख सकते हैं और महीनों ये बिगड़ता नहीं है। Holi के दिन आप इंस्टेंट Thandai बना सकते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे रोज़ flavour की Thandai। इसके लिए हम लेंगे एक मिक्सी जार और उसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून Thandai पाउडर, 2 टेबलस्पून शक्कर और अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून रोज़ सिरप। ये रोज़ सिरप आपको किसी भी जनरल स्टोर में आसानी से मिल जाता है। और अब हम इसमें मिलाएंगे 1 गिलास ठंडा दूध। दूध अगर मेज़रमेंट से देखें तो ये है 1 पाव और इसे हमने ताज़ा उबाल करके गाढ़ा कर लिया था और फ्रिज में रखकर ठंडा कर दिया था। तो अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। Thandai रेडी हो चुकी है तो इसे हम सर्विसिंग ग्लास में पलट देंगे और Thandai को गार्निश करेंगे ताज़ी गुलाब की पंखुड़ियों से। दोस्तों, गर्मी का मौसम है ये, तो ये इंस्टेंट Thandai आप कभी भी बनाकर पी सकते हैं। बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा और मेहमान तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। रोज़ flavour की Thandai रेडी है और देखिए, देखने में ही लाजवाब लग रहा है, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी। अब हम बनाएंगे क्लासिकल flavour की Thandai। इसके लिए फिर से ले लेंगे मिक्सी जार और इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून Thandai पाउडर, ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून शक्कर। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा मीठा डाल सकते हैं, क्योंकि ये प्लेन Thandai है तो इसमें हम शक्कर अपने मीठे के स्वाद के हिसाब से डालेंगे। और इसमें ऐड करेंगे 1 गिलास ठंडा दूध। इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे और एक सर्विसिंग ग्लास में पलट देंगे।
क्लासिकल flavour की Thandai रेडी हो चुकी है और इसे सर्व करने से पहले इसे केसर से गार्निश कर लेंगे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ दो flavour की Thandai आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसे घर पे ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए ताकि वो भी बना सके इतना स्वादिष्ट और हेल्दी Thandai. वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।